क्रिश्मस आ रहा है और हर सल की तरह इस सल भी हम लोगों कोई उम्मीदों पर पानी फिर जाएगा हम लोग संता दादा जी का इंतिजार करते रह जाएंगे और वो हम लोगों के घर फिर आना बोल जाएंगे गुल्लू तु हिम्मत मत हार हो सकता है इस सल संता दादा जी के लिस्ट में हम दोनों का ही नाम हो बिचारा इन गरीब बच्चा लोग के पास तो लगता है मुझे ही जाना पड़ेगा संता बनकर जिंगल बेल जिंगल बेल तुम्हारी विस पूरी करेगा जो मांगोगे वही मिलेगा संता आया तौफा लाया मेरे प्यारी बच्चे काफी साल से तुम मेरा इंतजार कर रहे थे आज मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ मांगो क्या विस मांगना है क्या आप सच में संता दादाजी है मुझे तो बिल्कुली बिश्वास नहीं हो रहा सच में आज मैं बहुत खुश हूँ रुकी रुकी मेरे पास एक पूरी लिस्ट है जिसमें सारे विसेश लिखे हुए है मैं एक एक करके मांगता हूँ बापरे ये तो पूरी लिस्ट निकाल रहा रहे ए लालची बच्चा मैं एक ही विस पूरी कर सकता हूँ सिर्फ एक अच्छा ठीक है इतने सारे विसेश में कौन सा विश मांगो आइडिया संता दादा क्या मैं अपने दोस्त गुल्लू को यहां बुला लू ताकि साथ मैं कुछ अच्चा मांग सकूँ अच्छा चल जो भी हो अच्छा चल जो भी हो बोल क्या मांगना है कानी धर्ला पताता हूँ अरे अरे गुद्गुदी होती है अरे अरे गुद्गुदी हो रही अरे ऐसे कैसे विस मांग सकते हैं संता दादा जी क्या सोचेंगे नहीं यहीं सही होगा छुटकारा चाहिए की नहीं? हाँ चाहिए तो पात फिर पस तो ठीक है हमारी विस है की हमारी टीचर की याद्तास गायब हो जाए ताकि वो हमें होमवक ना दे पाए उनको काले कुत्तों का जुंट दिन रात तौड़ाए जब भी वो इस्कूल के लिए बहार आए सबसे पहले वो गटर में गिर जाए और सुवर के बच्चे उनके मूँ को चाट कर चले जाए हमें मुर्गा बनाने वाले जब भी वो मुर्गा खाए उनका पेट गड़बड हो जाए और महने महने भर वो टॉलेट से बाहार ही ना निकल पाए बाप ने बाप ने सेर आप याद नहीं है ना हाँ मैं तुम्हारा टीचर उर्फ संता अब देखो कैसे पड़ता है पीठ में टंटा भाग भाग दुक्तुग